गंदे गंदे कमेंट्स पास करने लग गया, बदतमीजी करने लग गया, ठीक है, फॉर नो रीजन कि और उसके बाद मैंने बोला कि आप इसी।
हमने कुछ नहीं बोला है मैडम ऐसा। हमने ऐसा कुछ नहीं बोला है।
वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक चीज है जो दिल में आ रही है, मैं कह देता हूँ। आजकल कैब वाला भी लाइक जहर खा के मरने के दिन आ गए भाई, जहर खा के मरने के दिन आ गए। जी हाँ बिल्कुल कुछ ऐसे ही सोच के साथ में आजकल कैब वाले जो है हर दिन अपने घर से निकल रहे होंगे, क्योंकि भाई ये जो cab driver के ऊपर में अत्याचार जो है ना वो होना बंद ही नहीं हो रहा है। अब देखो यार, डोंट गेट मी रॉन्ग कि मैं इस चीज़ को हंस करके बोल रहा हूँ, लेकिन क्या करूँ, लोगों को हर चीज़ में इंटरटेनमेंट चाहिए और अगर आप इंटरटेनमेंट चीज़ में से निकाल लो तो लोग बोर बोल करके वीडियो छोड़ के भाग जाते हैं। सो भाई मैं बात करने वाला हूँ विदाउट एनी कॉन्टेक्स्ट, क्योंकि आपको भी शायद नहीं पता होगा कि भाई एक बार फिर से जो है ना औरत ने cab driver पे अपना अत्याचार जड़ दिया है। Cab driver मैडम को लेके निकला था कि भाई चलो आपको जहाँ पे जाना वहाँ पे छोड़ देंगे। मैडम ने कैब मंगवाया, ड्राइवर ने अपना काम करना शुरू किया, पर बीच में मैडम को याद आ गया कि भाई उनको सब्जी लेने के लिए कहीं और भी जाना है, मतलब जाते जाते थोड़ा यहां से ले चलो। याद है थ्री इडियट वाला, जाएंगे काके जाएंगे, पर जाते जाते इंपीरियल कॉलेज ऑफ इंजीनियरिंग होते हुए ले चल। बिल्कुल ऐसे ही मैडम बोलती है जाते जाते इस वाले मार्केट से लेते हुए चलो। कि एक बार ऐसा हुआ कि भाई जहां मुझे पहुंचना था वहां पहुंचने के बाद मुझे लगा कि मैं गलत जगह पे आ गया हूं और ये वो जगह नहीं है क्योंकि एड्रेस यहां से तो मैच नहीं होता है। फिर मैंने बोला भैया कहीं और जाना है, यहाँ पे नहीं जाना है। उसने मुझसे सीधा कहा जहां जाना है वहां का लोकेशन डाल दो, मैं आगे ले चलता हूँ। अब भाई मुझे समझ में आ गया कि भाई एक्स्ट्रा पैसा देने पड़ेंगे, और जो मैंने दिया सेवेंटी रुपीज़ एक्स्ट्रा दे दिया, जो कि मेरे लिए भाई बहुत ज़्यादा था, लेकिन यार वो भी अपने जगह पे सही था। और भाई वही चीज़ जो है यहाँ पे इस मैडम के साथ में बोला गया कि मैडम आपको जहाँ पे भी जाना है, जहाँ से भी घुमा के लेके जाना है, आप लोकेशन डाल दो, मैं ले चलूंगा। पर मैडम ने क्या कहा, मेरे साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है। The main weapon is on. हाँ बिल्कुल, इनका हथियार जो है पूरा एकदम खुलेआम खुल गया कि भाई देख सही से कह रही हूँ लेके चल, वरना मैं सीधा कहूंगी मुझे जो है मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहा है। थैंकफुली उस बंदे ने जो है वीडियो बना लिया था और वीडियो जिस तरह से स्टेबली लिया गया है उससे यही समझ में आ रहा है कि ऐसी कोई भी हरकत नहीं हुई है, जबकि मैडम जो है वुमेन कार्ड प्ले कर रही हैं कि भाई देखो मेरे साथ में ऐसा किया जा रहा है। मैडम जो है सीधा कॉल लगाई किसी भाई साहब को और भाई साहब ने सीधा कहा कि देख भाई जहां वो बोल रही है उसको छोड़ दे, और मैडम को ही बोल दिया कि देखो वहां पे लोकेशन डाल दो यार, लेके चला जाएगा। इसको कहते हैं मुंह पे बेइज्जती। बस मैं घर में बैठे बैठे ये सोच रहा था कि अगर स्मार्टफोन में फ्रंट कैमरा या फिर या फिर कैमरा वाला फोन अगर नहीं होता ना, तो ना जाने कितने बेकसूर लोग लपेटे गए होते। और सीरियसली कह रहा हूं, इसके वजह से खास करके आज के दिन में ओला बोलो या उबेर बोलो, भाई इनके जो cab driver है इनकी इज्जत बची हुई है, वरना लोग लथाड़ चुके होते, कुत्ते जैसे धो चुके होते कि तूने किया है, लड़की सिर्फ च्या करे उसके ऐसे पूरा चाइना आ जाए। तो दोस्तों इस इंसिडेंट से बस एक ही चीज समझ में आ रहा है कि आजकल जितने भी लेडीज है क्या वो इस तरह से बिहेव करना नॉर्मल समझ चुकी हैं। कभी-कभी तो ऐसा भी लगता है कि सच्ची में अगर किसी लेडीज के साथ में कुछ गलत हो रहा होगा और जब वो चीख चिल्ला रही होगी या फिर किसी को कॉल करके बोल रही होगी कि ये बंदा जो है मेरे साथ मिसबिहेव कर रहा है, मेरे साथ जो है गलत काम करने की कोशिश कर रहा है, उस टाइम में लोग बोलेंगे अरे यार पुराना हो गया कहानी, बंद कर कॉल। अगर ऐसा हो गया तो मैं दिल से चाहता हूं कि ऐसा वक्त कभी भी ना आए, लेकिन अगर ऐसा रोका नहीं गया और लोग इस तरह से जो है बार बार इस तरह की चीज़ें सुनना बंद ना कर दे, तब तक लोगों को जो है हर बार की तरह इस बार भी वही लगेगा कि भाई लड़की झूठ बोल रही है। व्हाट्स योर टेक? आपको क्या लगता है इन मैडम के साथ में क्या करना चाहिए था उस वक्त ड्राइवर को? क्योंकि भाई मैं तो भाई वीडियो देखते समय भी ये नहीं सोच पाया कि भाई साहब को उस टाइम पे क्या स्टेप लेना चाहिए था, पर उन्होंने एक काम अच्छा किया कि उन्होंने अपना फ़ोन का कैमरा ऑन कर लिया और 10 मिनट का ये कन्वर्सेशन जो है पूरा रिकॉर्ड हो गया और एंड में जो है मैडम शांति से चुपचाप जहां पे जाना था वो चली गई। वीडियो पूरा देखना है तो यार लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है इंस्टाग्राम का, वहां पे आ जाओ, वहां पे मैं आपको लिंक दे देता हूँ और आप देख करके बताना कि एग्जैक्टली क्या हुआ था। आप चाहो तो यार इंस्टाग्राम पे फॉलो भी कर सकते हो, ऐसे बहुत सारी चीजें आती है जिसको यूट्यूब में नहीं दिखा सकते पर इंस्टाग्राम पे दिखा सकते हैं। तो आने वाले टाइम पे जो है ऐसी कुछ चीजें आपके सामने आना शुरू हो जाएगी, तो please do follow in the Instagram. और अगर अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल का बटन दबा लो। वीडियो को एंड तक देखने के लिए तहे दिल से धन्यवाद। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।